हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका mathematics टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital tyari के ऑनलाइन चैनल पर। हमारा आज का टॉपिक है simplification, सरलीकरण। स्टार्ट करते हैं इसको। जैसे जैसे क्वेश्चंस आएंगे हमारे सामने उनके बारे में हम बात करते रहेंगे, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन फर्स्ट। वैसे तो simplification we BODMAS या बॉडमास के नियम से होता है, वो क्वेश्चंस भी आएंगे तब उनके बारे में भी बात करेंगे। पहले जो इस तरह के क्वेश्चंस मिलते हैं हमें स्पेशली SSC में, उनके लिए बात करते हैं। देखिएगा, ध्यान से समझिएगा मैं क्या समझाना चाह रहा हूं आपको। Root five, root five, root five, root five goes to infinity times, मतलब ये अनंत बार आ रहा है, तो इसका रिजल्ट जो है वो क्या होगा। देखिएगा, सिंपल सा तरीका है। इसका आंसर क्या होगा अभी देखेंगे, पहले कुछ और देख लेते हैं ताकि इसका आंसर सीधा आपको पता चल जाए। देखिए, root three, root three, root three ऐसे इंफिनिटी टाइम्स है, root two, root two, root two ये इंफिनिटी टाइम्स है। कुछ भी ले लीजिए, root seven, root seven, root seven, ये इस तरीके से आपके इंफिनिटी टाइम्स, ठीक है। दो तरह के क्वेश्चंस बनते हैं इसमें। एक तो क्वेश्चन इस तरीके से बनता है कि ये अनंत बार हो, ठीक है, और एक क्वेश्चन इस तरीके से बनता है कि ये केवल जितनी बार लिखा हुआ है उतनी बार ही हो। जैसे कि यहां पर हम देख सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन है ये इंफिनिटी टाइम्स का होता अगर आगे इंफिनिटी लिखा हुआ होता, लेकिन ये जो क्वेश्चन है ये कितनी बार के लिए है, केवल और केवल चार बार के लिए, ठीक है। तो अनंत बार के लिए होता, इंफिनिटी टाइम्स होता अगर ये, तो अगर ये इंफिनिटी टाइम्स होता तो इसका आंसर क्या होता उसके बारे में भी बात करेंगे, और अगर ये केवल चार बार है तब इसका आंसर क्या होगा उसके बारे में भी बात करेंगे। जैसा कि अभी आपने देखा, मैंने यहां से डॉट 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 हटाए, ठीक है। इन केस अगर ये केवल इतनी बार ही लिखा हुआ होता जितना आपके सामने है तब इसका आंसर क्या होता, और अगर इंफिनिटी टाइम्स है तो इसका आंसर क्या होगा। तो जैसे कि अभी जो हमारा क्वेश्चन है वो किसका है, इंफिनिटी टाइम्स का है, ठीक है। तो अभी मैंने इसको कर लिया चार बार के लिए, तो चार बार के लिए अगर करूं तो कैसे होगा देखिएगा। तो जब इसको चार बार के लिए देख रहे हैं तो ये जो हमारे पास है इनको भी हम चार बार के लिए देख लेते हैं। देखिए, चार बार, तीन बार या जो भी दो बार, एक बार, जितनी बार भी आता है उसके लिए देखिएगा। जैसे ये तीन बार आ रहा है यहाँ पर, ये लीजिए चार बार ले लेते हैं, ये तीन बार आ रहा है चलेगा, ये आपके आ रहा है तो इसको ले लेते हैं हम कितना, ये लीजिए चार बार ले लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन जो है उसको मैंने चेंज किया है। अभी जो मेन क्वेश्चन है डॉट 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 वाला वो अभी हम लेंगे, लेकिन अभी मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि अभी ये लिमिटेड टाइम्स है, four times, three times, five times, seven times, जितने टाइम्स भी है, तब रिजल्ट क्या होता है। तो देखिएगा इसका आंसर उस कंडीशन में क्या होता है हमारा। जैसे कि मैं बात करूं, पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं। क्या है नंबर सभी जगह तीन, तो ये लीजिए तीन।
फिर क्या है, स्क्वायर रूट है, तो क्या लिखूंगा, वन बाई टू, ठीक है। कितनी बार आ रहा है, एक दो तीन और चार बार, तो मैं दो की घात कितनी कर दूंगा, चार, ठीक है। दो की घात चार कर लेंगे और दो की घात चार करेंगे तो मैं देख सकता हूं दो की घात चार अगर करूं तो दो की घात चार कितना होता है आपके, दो की घात चार होता है सोलह, ठीक है। तो इसका मतलब दो की घात चार करेंगे जो कि होगा सोलह, तो ये थ्री, ये आ गया कितना सिक्सटीन, और एक कम करके ऊपर लिखना है तो ये हो गया पंद्रह, तो इसका आंसर हो जाएगा तीन की घात पंद्रह बटा सोलह। इसमें बात करते तो मैं देख सकता हूं नंबर क्या है दो, तो ये लीजिए दो, ठीक है यहां तक। अब अगर मैं देखूं यहां पर कि स्क्वायर रूट है तो क्या लिखूंगा वन बाई टू, तो ये लीजिए वन बाई टू लिख लिया। अब ये कितनी बार आ रहा है नंबर जो है तीन बार आ रहा है, तो जितनी बार आ रहा है उतना हम दो की घात लगा देंगे। तो दो की घात हमने लगा दी, तो दो की घात तीन करें तो कितना होता है आपके आठ होता है। तो इसका मतलब इसका रिजल्ट क्या कह देंगे हम, ये हो गया कितना आठ, और एक कम करके ऊपर तो ये हो गया दो की घात सात बटा आठ। उसके बारे में बात करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं नंबर क्या दिख रहा है आपको सभी जगह सात, तो ये आ गया सेवन। स्क्वायर रूट दिख रहा है तो क्या लगा लेंगे वन बाई टू, ठीक है, वन बाई टू आ चुका है आपके पास। अब अगर मैं देखूं तो ये कितने टाइम्स आ रहा है सेवन, फोर टाइम्स, तो टू की पावर कितना कर लेंगे फोर, और टू की पावर फोर करेंगे जो कि हमने अभी अभी देखा है टू की पावर फोर कितना होगा सिक्सटीन, तो ये सेवन, ये आएगा कितना यहाँ पर सिक्सटीन, और एक कम करके ऊपर कितना फिफ्टीन, तो सात की घात पंद्रह बटा सोलह हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गए इन तीनों के आंसर। तो इसी हिसाब से अगर इसका आंसर देखें हम तो इसका आंसर क्या होगा फाइव, नंबर क्या आपके पास फाइव, कितना लगेगा वन बाई टू, ठीक है। कितनी बार आ रहा है ये, ये आ रहा है चार बार, तो दो की घात कितना करेंगे हम चार, और हम देख सकते हैं कि दो की घात चार कितना होता है सोलह, एक कम किया तो पंद्रह, तो पांच की घात पंद्रह बटा सोलह हमारा आंसर होगा। कब, जब ये चार बार है, तो उस कंडीशन में ऑप्शन कौन सा सही है आपका सेकंड सही, ठीक है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा क्वेश्चन को मैंने चेंज किया है, आगे डॉट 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 लगा हुआ था, इसका मतलब इन्फिनिटी टाइम्स आ रहा था, तो जब इन्फिनिटी टाइम्स आएगा तो क्या ये आंसर होगा क्या, नहीं। ये कब होगा, जब तीन बार चार बार पांच बार छह बार जितनी बार भी लिमिटेड टाइम्स आ रहा हो, ठीक है, तो उस कंडीशन में तो ये आंसर होगा। और उसके कुछ और भी एग्जाम्पल बता दिए मैंने आपको। चलिए अब हमारा जो प्रॉपर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, उसका आंसर क्या होगा उसको देखते हैं, देखिएगा। चलिए आप देख सकते हैं इन्फिनिटी टाइम्स है, तो इसका सीधा सा आंसर होगा कितना पांच। कब, जब अनंत बार होगा उस समय। ऐसा क्यों, इसको भी समझ लेते हैं। अगर इसकी जगह दो दो दो, ये अनंत बार होता। अगर इसकी जगह सात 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 ऐसे अनंत बार होता, इसकी जगह ग्यारह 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 ये अनंत बार होता, तो आंसर क्या होता, इसका दो होता, इसका सात होता और इसका कितना होता, इलेवन होता। सीधा सा आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। और क्यों हो रहा है वो मैं भी एक्सप्लेन कर दूंगा। पांच है तो आंसर सीधा हो गया पांच, ठीक है। कब, जब अनंत बार चलता रहे और लिमिटेड टाइम्स हो, two times, three times, four times, five times, जितने टाइम्स भी, उसका तरीका भी मैंने आपको समझा दिया। चलिए तो अब देखते हैं ऐसा क्यों हुआ है उसको, ऐसा होने का रीजन क्या है वो जरा हम देख लेते हैं। तो देखिएगा, जैसे कि आपको इसकी वैल्यू पूछ रहा है तो ये आपके है फाइव मल्टीप्लाई फाइव, ये फाइव इस तरीके से चल रहा है, इंफिनिटी टाइम्स चल रहा है, तो इसको मैंने मान लिया x के इक्वल फोर एग्जाम्पल, ठीक है। तो क्या हो गया, root of five infinity times है तो उसको हमने x माना है, तो यहाँ लिख सकता हूं मैं x बराबर में क्या है, जो x है वही, ठीक है। आप देख सकते हैं कि root of five, root of five, root of five infinity times multiply हो रहा है, उसको x माना है हमने, तो रूट ऑफ फाइव अंदर x, x मतलब इंफिनिटी टाइम्स आ रहा है रूट फाइव का मल्टीप्लीकेशन, तो वो आ रहा है तो उसको x लिख सकता हूं क्योंकि हमने x मान रखा है। फिर इधर का स्क्वायर रूट हटेगा तो उधर स्क्वायर हो जाएगा, तो ये एक्स स्क्वायर, तो एक x से एक x गया तो x की वैल्यू कितनी आ गई पांच, और x हमने क्या माना था जो हमारा क्वेश्चन था, तो उसका आंसर कितना आ रहा है फाइव, ठीक है। ये होता है करने का तरीका, लेकिन ऐसा हम करते नहीं, हम सीधा ध्यान रखते हैं जो नंबर लिखा हुआ है वही आपका आंसर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा तो उसकी डिटेल आपके सामने ये रही। चलिए पांच की जगह दो, सात, आठ, नौ, चार कुछ भी हो तो रिजल्ट वही आएगा, अगर इंफिनिटी टाइम्स आ रहा है तो वही नंबर आपका आ जाएगा जो स्क्वायर रूट के अंदर है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर मिल गया आपको, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड के बारे में। देख लीजिए, जैसा कि मैंने आपको अभी समझाया था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में, वो आ चुका आपके सामने। Root six, root six, root six, root six infinity times है क्या? अगर ये इंफिनिटी टाइम्स होता तो रिजल्ट अभी तक हम क्या बोल देते इसमें सिक्स। जैसे कि पिछले वाले में इंफिनिटी टाइम्स था तो रिजल्ट बोल दिया था हमने फाइव। अगर ये सेकंड वाला जो है वो इंफिनिटी टाइम्स होता तो अभी तक हम रिजल्ट क्या बोल देते इसका सिक्स बोल देते। लेकिन ये ओनली कितने टाइम्स है, फोर टाइम्स है, तो कर लेंगे। नंबर क्या है छह, ठीक है। फिर स्क्वायर रूट है तो वन बाई टू, सिक्स कितनी बार है आपके पास फोर टाइम्स, तो टू की पावर फोर, ठीक है। तो मैं इसको लिख सकता हूँ सिक्स वन अपॉन टू की पावर फोर कितना होता है सिक्सटीन, एक कम कर लूं तो ऊपर आ गया फिफ्टीन, तो छह की घात पंद्रह बटा सोलह हमारा आंसर होगा, जो कि मैं देख सकता हूं सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। चलिए देखिएगा इस तरह के क्वेश्चन भी आए हैं अब हमारे पास।
Root six plus root six plus root six plus अभी तक मल्टीप्लीकेशन में था, अब किसमें आ रहा है आपके प्लस में आ रहा है। तो इसको कैसे करेंगे, देखिए जो आपको ये नंबर दे रखे हैं, इस नंबर के हमको फैक्टर्स करने हैं, गुणनखंड करने हैं, वो भी इस तरीके के गुणनखंड कि उनका अंतर एक का रहे। इस तरह के फैक्टर्स उनका डिफरेंस कितने का हो, वन का, तो वो क्या होंगे, टू और थ्री। ठीक है, अब सभी जगह प्लस है तो सभी जगह प्लस है तो इनमें बड़ा नंबर लेना है, तो बड़ा नंबर क्या है, तीन। तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन सही हो गया आपका, सेकंड ऑप्शन। ये सीधा सा आपको करना। फिर से सुनिएगा, सिक्स है तो जो भी नंबर है उसके इस तरीके के फैक्टर्स करने हैं जिनका डिफरेंस कितने का हो, वन का। ठीक है, और फिर सभी जगह प्लस है, प्लस है तो बड़ा वाला नंबर ले लेंगे, सभी जगह माइनस होता तो छोटा वाला नंबर ले लेते। अगर इस तरह का नंबर नहीं है कि उनका डिफरेंस वन का हो, मतलब यहां पर अगर सेवन होता तो सेवन होता तो हम क्या कहते, सेवन के फैक्टर्स ऐसे हो ही नहीं सकते जिनका डिफरेंस वन का हो। तो उस कंडीशन में क्या करेंगे वो भी हम देखेंगे जब क्वेश्चन आएगा। ठीक है, तो अभी हमारा आंसर क्या हो गया, थ्री। अब इसको अगर प्रॉपर वे में करना चाहे तो ये कैसे हुआ होगा वो भी जरा देख लेते हैं। Root six plus root six plus root six plus इस तरह से चल रहा है इन्फिनिटी टाइम्स, तो इसको हमने मान लिया एक्स के बराबर, कोई दिक्कत नहीं। तो आप देख सकते हैं रूट सिक्स प्लस, अभी अंदर क्या लिखा हुआ, root six plus root six plus root six infinity times, उसको एक्स मान चुके हैं तो प्लस एक्स लिख सकता हूं और बराबर में ये आपके एक्स है। इधर से स्क्वायर रूट हटेगा तो उधर क्या होगा, स्क्वायर, तो ये सिक्स प्लस एक्स बराबर क्या, एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो ये दोनों उधर चले जाएंगे, तो उधर चले जाएंगे तो क्या हो गया, x square minus x minus six equals to zero. अब अब ये द्विघात समीकरण बन चुकी है, आप इसको सॉल्व करोगे कि इस तरीके से मल्टीप्लीकेशन करने पर माइनस सिक्स आए और प्लस माइनस करने पर कितना है, माइनस का एक्स। तो इस तरह के आप फैक्टर्स करोगे और एक फैक्टर इसमें प्लस का होगा और एक फैक्टर माइनस का होगा। जैसा कि आप देख सकते हो सभी जगह प्लस हो रहा है तो माइनस वाला फैक्टर तो हमारा आंसर होगा नहीं, प्लस वाला ही होगा। तो इतना डिटेल में हम नहीं करते और सीधा सीधा ये ध्यान रखते हैं कि जो भी आपको दे रखा है नंबर अंदर उसके इस तरीके से फैक्टर्स कीजिए दो, उनका डिफरेंस वन का हो। अगर प्लस है तो बड़ा वाला आंसर हो जाएगा नंबर और माइनस है तो छोटा वाला आंसर हो जाएगा नंबर। और अगर फैक्टर्स नहीं हो बीच वाली संख्या के इनके तो कैसे करेंगे, अभी जब क्वेश्चन आएगा तब वो भी देख लेंगे। चलिए, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर तीसरा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौथे के बारे में। क्या कह रहा है चौथा, देखिए।
Root twelve minus root twelve minus root twelve चल रहा है इस तरह से। तो जैसा कि आपको इन्फिनिटी टाइम्स दिख रहा है तो जो नंबर है उसके फैक्टर्स कीजिए इस तरीके से जिनका डिफरेंस कितने का हो, एक का। तो ये हो गया तीन और ये हो गया चार, अंतर एक का है, चार और तीन का गुणा बारह भी हो रहा है। अब सभी जगह माइनस है तो छोटा वाला नंबर लेना है, तो छोटा नंबर क्या है, थ्री। तो इसका मतलब ऑप्शन कौन सा सही है आपका, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिए ट्वेल्व है, इसके फैक्टर्स कर लेते हैं इस तरह के जिनका डिफरेंस कितने का हो, एक का, तो तीन और चार हो गए, अंतर एक का हो गया, प्लस है तो बड़ा वाला नंबर लेना है, तो बड़ा वाला नंबर कितना है, चार, तो बड़ा वाला नंबर चार है, इसका मतलब ऑप्शन कौन सा सही है, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए ये कैसे होगा वो भी देख लेते हैं। देखिएगा प्लस माइनस भी आ रहे हैं, नंबर भी कुछ अलग है, तो जो अभी तक सीखा उसी तरह से होगा क्या, नहीं, क्वेश्चन नया है, अलग तरह का है, तो कैसे करेंगे देखिए। रूट नाइन सॉल्व करते हैं सबसे पहले, जो कि कितना होगा थ्री। फिर आप क्या करोगे, नाइनटीन माइनस थ्री करोगे, उन्नीस माइनस तीन करोगे तो नाइनटीन माइनस थ्री करोगे कितना होगा सिक्सटीन, और फिर उस सिक्सटीन का आप क्या करोगे, स्क्वायर रूट करोगे, ये स्क्वायर रूट है और ये कितना आया सिक्सटीन, ये रिजल्ट कितना दे रहा है आपको चार। ठीक है यहां तक। अब ये चार आ गया, अब आप क्या करोगे, इसको सॉल्व करोगे, बारह प्लस चार, बारह और चार कितना हो गया आपके सोलह, और उसका स्क्वायर रूट करोगे तो वो कितना देगा फिर से आपको चार। अब आप किसे सॉल्व करेंगे, अब आप सॉल्व करेंगे इसे, ठीक है। ये क्या दिख रहा है आपको, ट्वेंटी नाइन माइनस फोर, तो ट्वेंटी नाइन माइनस फोर करोगे तो कितना होगा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट करोगे जो कि कितना देगा आपको फाइव देगा, ठीक है। अब आप किसे सॉल्व करोगे, इसे। ये क्या आपके पास ट्वेंटी प्लस फाइव जो कि ट्वेंटी फाइव होगा और उसका भी स्क्वायर रूट है जो कि कितना दे रहा है पांच, तो इसका मतलब ऑप्शन हमारा जो है कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ पर, फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। चलिए ये था हमारा सिक्स नंबर क्वेश्चन। बात करते हैं नेक्स्ट सेवन नंबर। देखिए आप देख सकते हैं स्क्वायर रूट के अंदर स्क्वायर रूट दिखाई दे रहा है आपको, ये स्क्वायर रूट है और इसके अंदर भी स्क्वायर रूट है, तो इसको किस तरीके से किया जाता है देखिएगा।
बीच में प्लस है तो आंसर तो प्लस वाला ही होगा, तो इसका मतलब ये नहीं होगा आंसर और ये भी नहीं होगा, आंसर होगा या तो फर्स्ट या फिर कौन सा थर्ड। ठीक है, अब देखिएगा जब कभी भी स्क्वायर रूट में स्क्वायर रूट हो तो जो अंदर वाला स्क्वायर रूट है इसको हम मानते हैं टू ए बी, और ये जो नंबर बचा हुआ है आगे इसको मानते हैं A square plus B square. अब बीच में प्लस है तो पूरा फॉर्मूला क्या हो गया, A square plus B square plus two A B, और अगर माइनस होता तो पूरा फॉर्मूला क्या हो जाता, A square plus B square minus two A B. ठीक है, तो यहां से हम देख सकते हैं कि टू ए बी ये two twelve is equals to two A B लिखा है मैंने यहाँ पर, तो टू से टू गया तो ए और बी जो भी रहेगा जब उनका मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो कितना आएगा आपके ट्वेल्व आएगा। ठीक है, और उनका स्क्वायर करके ऐड करें तो कितना आना चाहिए आपके सेवन आना चाहिए। इस तरीके से हमको चलना। तो चलिए देखते हैं। अब देखिएगा उनका स्क्वायर करके ऐड करने पर कितना आना चाहिए सेवन। ठीक है, तो अगर स्क्वायर करके ऐड करने पर सेवन आना चाहिए तो मैं यहां पर देखूं आपके तो अच्छा उसे और भी कुछ सॉल्व कर सकते हैं हम अभी आगे। बारह को मैं क्या लिख सकता हूं, चार इंटू तीन, तो रूट चार कितना होता है आपके, रूट चार हो जाएगा आपके दो, और ये कितना हो गया रूट तीन। तो आप देख रहे हैं बराबर में ए बी चल रहा था, तो ये ए बी की वैल्यू आपके पास आ चुकी है टू और रूट थ्री। ए टू है या बी टू है किसी को भी मान लीजिए, अभी फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि प्लस में ही है दोनों। ठीक है, तो इसका मतलब ए और बी की वैल्यू आ गई। अब ए और बी की वैल्यू जो आई है वो यहाँ चेक कर लेते हैं क्या हमारे इस वाले वैल्यू को सेटिस्फाई कर रही है क्या, बिल्कुल देखते हैं। ए कितना है दो, दो का स्क्वायर करोगे कितना चार, तो ये दो का स्क्वायर हुआ चार, प्लस बी कितना है रूट थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर करोगे दो का स्क्वायर चार, रूट थ्री का थ्री, फोर और थ्री कितना सेवन, तो ये भी सेवन ये भी सेवन, इसका मतलब बिल्कुल वैल्यू सही। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा जिसमें आपको टू और रूट थ्री प्लस में दिख रहा है, जो कि ऑप्शन कौन सा आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। ठीक है, चलिए यही अगर माइनस होता तो माइनस वाला आंसर होता हमारा। ये था क्वेश्चन नंबर सेवन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन एट के बारे में। रूट के अंदर रूट है लेकिन यहाँ टू होना चाहिए था, टू नहीं है, तो उसके लिए हम देख सकते हैं जितने भी ऑप्शन है वहां पर वन बाई रूट टू लिखा हुआ है। तो इसका मतलब जो क्वेश्चन था हमारा root five plus root of twenty one, इसको क्या किया गया, इसको हमने टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर दिया। टू मतलब स्क्वायर रूट ऑफ टू से मल्टीप्लाई और स्क्वायर रूट ऑफ टू से डिवाइड कर लिया। तो इसका मतलब हमने इस पूरे को अंदर दो से गुणा किया तो पांच का दो से गुणा कितना दस, और रूट ऑफ इक्कीस का दो से गुणा रूट ऑफ कितना आ जाएगा ट्वेंटी वन और बाहर टू। और जब गुणा किया है तो वापस भाग भी करना पड़ेगा, नहीं तो इस तरीके का परिवर्तन, इस तरीके का चेंजेस हम नहीं कर सकते, क्योंकि जिससे गुणा किया उसी से भाग करेंगे तभी तो वो दोनों कटकर वापस वही वैल्यू आ जाएगी जो पहले थी। ठीक है, चलिए तो अब हमारे पास क्वेश्चन कौन सा हो गया एक्चुअल में, ये हो गया। और हमने टू से क्यों किया, क्योंकि स्क्वायर रूट के अंदर स्क्वायर रूट है तो यहाँ टू मिल जाए तो हमको टू ए बी लेने में और A square plus B square लेने में आसानी रहती है। अब जैसा कि मैं देख सकता हूँ बीच में प्लस है यहाँ पर, तो आंसर वही होगा जिसमें प्लस आ रहा है, तो माइनस वाला तो आंसर होगा नहीं, तो ये आंसर नहीं है हमारा, ये भी आंसर नहीं है हमारा, आंसर इन दोनों में से ही कोई एक होगा। ठीक है, अब जैसा कि आपको पता है कि ये जो वैल्यू है आपकी ये किसकी है, टू ए बी की, तो इसका मतलब two root of twenty one is equals to two A B, two से टू गया तो रूट ऑफ ट्वेंटी वन जो है वो किसके बराबर है, ए बी। ठीक है, अब क्या यहाँ से ए और बी की वैल्यू ली जा सकती है, तो ए और बी की वैल्यू देख लेते हैं, ट्वेंटी वन है तो इसके फैक्टर्स क्या हो सकते हैं, रूट सेवन और root three is equals to A B. A root seven या बी रूट सेवन किसी को भी ले लीजिए, लेकिन सही है या गलत वो भी चेक करना पड़ेगा। अभी जैसा कि मैं देख सकता हूं कि ये जो वैल्यू है ये तो होती है आपके क्या, टू ए बी, और ये जो वैल्यू है ये वैल्यू होती है क्या, A square plus B square, A square plus B square plus two A B. इसीलिए हमने कहा कि आंसर वही होगा जो प्लस का होगा, क्योंकि ये पूरा बनेगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, फिर होल स्क्वायर से स्क्वायर रूट कटेगा तो ए प्लस बी बच जाएगा हमारे पास। चलिए, तो अगर इसको हम देखें A square plus B square, तो ए को रूट सेवन और बी को रूट थ्री ले रहे हैं हम, तो रूट सेवन का स्क्वायर करूंगा तो कितना होगा सेवन, रूट थ्री का स्क्वायर करूंगा तो कितना होगा थ्री, सेवन और थ्री अगर मैं ऐड करूं तो टेन बन रहा है, तो इसका मतलब बिल्कुल ए और बी की वैल्यू सही है। तो ऑप्शन कौन सा सही हो गया, ऑप्शन सही हो गया आपका पहला ऑप्शन। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, अब जो ये क्वेश्चन इस तरह के होते हैं, ये क्वेश्चंस आपके बीजगणितीय सूत्र एल्जेब्रिक जो आपके फॉर्मूलाज होते हैं उन पे डिपेंड करते हैं। ठीक है, कौन कौन से फॉर्मूलाज होते हैं, कुछ फॉर्मूलाज मैं लिख देता हूं अभी आपके सामने, देखिएगा कौन कौन से फॉर्मूला हमारे काम आने वाले हैं उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। जैसे कि a प्लस बी का होल स्क्वायर आपको पता है, A square plus B square plus two A B होगा। ठीक है, a माइनस बी का होल स्क्वायर भी आपको पता है, A square plus B square minus two A B होगा। फिर A square minus B square आपको पता है, A plus B A minus B होगा, ठीक है। फिर ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर, इसके बारे में बात करें तो ये क्या होगा, two A square plus B square होगा, ठीक है। फिर अगर बात करें ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर, अगर इसके बारे में बात करें तो ये कितना होगा, ये होगा फोर ए बी। फिर अगर बात करें हम कि ए प्लस बी का होल क्यूब, वो कितना होगा, A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। यही अगर माइनस में बात करूं तो A cube minus B cube minus three A B और ए माइनस बी। और अगर मैं बात करूं A cube plus B cube की, वो होगा A plus B A square minus A B plus B square, ठीक है। और देखते हैं आगे, बात करें A cube minus B cube की, A minus B A square plus A B plus B square, ठीक है। चलिए और और अगर अगले की बात करें A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, जो कि होगा A plus B plus C A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C, ठीक है। अब ये जो फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले में एक और कंडीशन है कि यदि ए बी सी का मान दे रखा हो, if the value of A B C are given, value कैसे दे रखी हो, जैसे कि आपको बोले ए बराबर कितना है एक हजार, बी बराबर कितना है एक हजार एक, सी बराबर कितना है ट्रिपल नाइन है। तो आपको अगर पूछे कि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C क्या होगा, तो उस कंडीशन में ये फॉर्मूला नहीं लगाना आपको। पूछा तो यही है जो यहां पर है, लेकिन फर्क इतना है कि वो सीधा हम काम में लेंगे और इसमें वैल्यू दे रखी होगी ए बी सी की। जैसे कि मैं अभी आपको क्वेश्चन बोल दूं कि ए बराबर है एक हजार, बी बराबर है एक हजार एक और सी बराबर है नौ सौ निन्यानवे, तो आपको पूछ रहा है कि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C क्या होगा, तो उस कंडीशन में ये फॉर्मूला नहीं लगाना है। इसी फॉर्मूले को हम किस में चेंज कर लेते हैं, जो नया फॉर्मूला लिख रहा हूं, और वो क्या है, A plus B plus C बटा में कितना दो, ठीक है, और ब्रैकेट में ए माइनस बी का होल स्क्वायर plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ए बी सी की वैल्यू होगी। ये कैसे आ गया फॉर्मूला? कुछ नहीं, इसी फॉर्मूले में हमने क्या किया, दो से गुणा और दो से भाग कर दिया। तो जो दो से भाग किया वो तो यूं का यूं वापस आ गया, यहाँ पर देख रहे हो आप, और जो दो से गुणा किया वो अंदर गुणा हो गया यहाँ पर, और यहाँ फॉर्मूले बन गए ए माइनस बी का square plus B minus C का स्क्वायर प्लस सी माइनस ए का स्क्वायर। तो इनको जब खोलेंगे तो वही चीज मिलेगी जो दो अंदर जाने पर आपको मिल रही है। ठीक है, तो सिंपल सा हम देख सकते हैं कि अगर आपको वैल्यू दे रखी हो ए बी सी की, तो ये चीज पूछे तो फॉर्मूला ये ना लगाकर आपको ये अप्लाई करना। तो ये कुछ फॉर्मूलाज है जिससे हमारे क्वेश्चन बनेंगे। जैसा कि अभी एक सवाल आया है तो उसके बारे में बात करते हैं, तो कैसे होगा वो क्वेश्चन देख देखिए क्वेश्चन है आपके पास, आपके सामने ही है। हम क्या करेंगे, इसमें वैल्यूज को मानना स्टार्ट करेंगे। कैसे मानना है देखिएगा, हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर कोई स्क्वायर है तो उस स्क्वायर को कुछ ना माने, अगर कोई क्यूब है तो उसको कुछ ना माने, अगर दो लिखा हुआ है तो उसको कुछ ना माने, और अगर तीन लिखा हुआ है तो उसको कुछ ना माने। इन्हें हमको कुछ भी नहीं मानना है, बाकी को मानना है तो ए बी सी के हिसाब से मान लेते हैं। देखिएगा इस वाले क्वेश्चन को करना है तो इसको एक तो करने का तरीका यह है कि जैसा भी प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड करा है वैसे करें। वी बॉडमास के नियम से वो क्या होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, पहला तरीका तो ये हुआ, और दूसरा तरीका ये है कि आप करें इसको जो फॉर्मूलाज हमने देखे उसके हिसाब से। चलिए देखते हैं इसको। तो एक तो प्लस माइनस जो भी वी बॉडमास वाला नियम है उससे करेंगे तो थोड़ा लेंदी नहीं, बहुत ज्यादा लेंदी हो जाएगा, तो इसको करना है फॉर्मूले से। और फॉर्मूले से करते टाइम हमको ये ध्यान रखना है कि हमको इन वैल्यूज को कुछ भी नहीं मानना। कैसे, अभी धीरे धीरे सब समझ में आएगा। 0.9 है, इसको मैंने माना ए, अगेन 0.9 है तो ये भी ए है, फिर से 0.9 है तो ये ए ही हुआ। फिर नया कोई नंबर है तो उसको बी मान लिया, फिर और कोई नया नंबर है तो उसको हमने सी मान लिया। ठीक है, आप देखेंगे जितने भी फॉर्मूले एबीसी में हो रहे हैं हमारे, तो डी ई एफ ऐसा नहीं है कि जो भी नया आए मानते रहेंगे, सी तक ही मानना आपको। जैसा कि मैंने कहा था थ्री को कुछ भी नहीं मानना है, ठीक है, तो इसको कुछ नहीं मानना, थ्री रहने देते हैं। 0.9 को ए मान चुके हैं, 0.2 को बी मान चुके हैं, 0.3 को सी मान चुके हैं। ठीक है, यहां तक। तो अब नीचे वापस आ गए तो 0.9 ए मान चुके हैं, ये भी ए, ये बी, ये बी, सी, सी, ये ए, ये बी, ये बी, ये सी, ये सी और ये ई, ये सारे हम ऊपर मान चुके हैं, वही वापस रिपीट हुए। तो मैं ये देख सकता हूं ऊपर मुझे क्या दिखाई दे रहा है, A into A into A मतलब A cube plus B into B into B मतलब B cube plus C into C into C मतलब C cube minus three A B C.
ठीक है, नीचे क्या दिखाई दे रहा है, ए इंटू ए मतलब A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C. हम नंबर्स इसलिए लेकर नहीं चलते क्योंकि वो बार बार लिखने पड़ते हैं और कंफ्यूजन होता है, लेकिन अगर एबीसी के फॉर्मेट में लिखते हैं तो एक सेकंड में हमें समझ में आ जाता है कि आंसर क्या आने वाला है। जैसा कि इसका आंसर दिख रहा है, अब क्या आ जाएगा, तो ऊपर वाला फॉर्मूला है आपके पास A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, जो कि हमने अभी अभी देखा है। ये रहा आपके सामने वो formula, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C क्या होता है, A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ये होता है फॉर्मूला। तो बस फॉर्मूला लगा दीजिए, ये तो ये लगा देते हैं। तो ये लिखा हमने फॉर्मूला, ऊपर वाला जो होता है उसकी value A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C और माइनस सी। ठीक है, यहां तक। अब नीचे क्या है, कोई फॉर्मूला है क्या? नहीं, तो नीचे जो है उसको वैल्यू यूं का यूं वापस लिख लेते हैं। तो ये फिर से लिख लेते हैं जो नीचे है उसे, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C. अब कुछ कैंसिल होने के लिए तो कैंसिल कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इस पूरे से ये पूरा कैंसिल हो गया। क्या बचा आपके पास, A plus B plus C. तो A plus B plus C तो ऑप्शन में है नहीं, ऑप्शन में तो नंबर है। तो ए बी सी की वैल्यू तो हमें पता ही है कितनी है, ए की वैल्यू 0.9, बी की वैल्यू कितनी है 0.2 और सी की वैल्यू कितनी है 0.3। तो क्या करना, ऐड ही तो करना है, A plus B plus C मतलब इनको ऐड करना है। तो ये कितना हो जाएगा, 9 और 2 11 और 3 कितना 14, मतलब 1.4, तो 1.4 हमारा आंसर होगा, जो कि मैं देख सकता हूं पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो। तो इस क्वेश्चन को आप वर्बली भी कर सकते हैं, जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी उस टाइम तो आपको लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, सीधा आप ऑप्शन टिक कर सकते हैं। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 9। बात करते हैं नेक्स्ट 10 के बारे में। चलिए, जैसा अभी क्वेश्चन गया ऐसे और भी आगे क्वेश्चंस आएंगे तो फिर से फॉर्मूले में हमें जाना पड़ेगा। ठीक है, चलिए आपको कह रहा है ए बराबर ग्यारह है और बी बराबर नौ है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी ये हमें बताना। चलिए फॉर्मूले से हो जाएगा क्या, देख लेते हैं। देखिएगा ए का मान है ग्यारह और बी का मान है नौ। एक तरीका तो ये है कि जहां जहां ए है इलेवन रख दो, जहां जहां बी है वहां पर क्या रख दो, नाइन रख दो। तो इलेवन का स्क्वायर प्लस नाइन का square plus eleven into nine upon eleven cube minus nine cube. ठीक है, हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। जहां भी प्लस माइनस करना है, क्यूब करना है, स्क्वायर करना है, गुणा करना है, भाग करना है, कर करा के आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर आप गौर से देखें इसे, तो जैसा हम क्वेश्चन को ए बी के फॉर्मेट में लेकर आए थे और हमारे पास संख्याएं थी, जैसा कि पिछला वाला क्वेश्चन है, संख्याएं थी और ए बी में हम लेकर आए थे। ठीक है, यहां पर हम देख सकते हैं ए बी में आपको दे रखा है ऑलरेडी, और ए और बी की वैल्यू जो हम मान रहे थे वो उस वाले क्वेश्चन में दे ही रखी है आपको। तो अगर मैं देखूं तो ऊपर लिखा हुआ ए स्क्वायर plus b square plus of a b, नीचे लिखा हुआ a cube minus b cube, तो a cube minus b cube होता है a minus b a square plus b square plus of a b. ये होता है फॉर्मूला, देखिएगा a cube minus b cube का मान क्या होता है, ये फॉर्मूला दिखाऊं मैं आपको तो ये देखिए a cube minus b cube ये रहा हमारे पास, a minus b a square plus a b plus b square. तो हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ a cube minus b cube का वैल्यू जो होता है फॉर्मूले की a minus b a square plus b square plus a b लिखा है। कुछ कैंसिल हो रहा है क्या? बिल्कुल, इससे ये पूरा कैंसिल हो गया, तो फिर तो आंसर ही आ गया हमारा one upon a minus b. A है इलेवन, बी है नाइन, इलेवन माइनस नाइन करूं तो कितना होगा टू, तो आंसर आ गया वन, इलेवन माइनस नाइन, ये आ गया वन बाई टू, एक बटा दो हमारा आंसर होगा, जो कि मैं देख सकता हूं फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है उसके बारे में। ए बी की जगह एक्स वाई में है, कोई बड़ी बात नहीं है, एक्स और वाई की वैल्यू है, आपको पूछ रहा है इसका मान क्या होगा, वैसा ही है जैसा अभी किया था। तो देखिए ये वाला फॉर्मूला है हमारे पास, x cube minus y cube है, मतलब a cube minus b cube कह दें तो भी चलेगा, ठीक है। तो क्या होता है, ऊपर वाला तो एज इट इज लिख लें हम, x cube minus y cube क्या होगा, a cube minus b cube क्या होता है, a minus b a square plus b square plus a b. तो बस वही ए और बी की जगह एक्स और वाई है, तो इससे ये पूरा कैंसिल हो गया, क्या बचा आपके one upon x minus y. X कितना आपके पास उन्नीस, वाई कितना आपके पास अठारह, तो उन्नीस माइनस अठारह करूंगा कितना होगा एक, तो एक बटा एक आंसर ही कितना आ गया एक, जो कि मैं देख सकता हूं ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है आपका पहला, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के बारे में। अलग तरह के क्वेश्चन आए हैं, देखिएगा आपको कह रहा है यदि a plus one upon a plus two is equals to कितना है जीरो, तो a की power thirty seven minus one upon a की पावर हंड्रेड जो है उसकी वैल्यू क्या होगी। तो यहां से हम देख सकते हैं पहले तो a plus one upon a is equals to कितना हुआ माइनस टू हुआ, उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा। चलिए देखिएगा, दो चीजें समझिएगा यहां पर ध्यान से, क्वेश्चन से हटकर पहले कुछ देखते हैं। देखिए अगर आपको कहे a plus one upon a is equals to two है तो हमेशा याद रखिएगा a का मान एक ही होने पर ऐसा पॉसिबल होगा। दूसरी बात, अगर आपको कहे a plus one upon a is equals to minus two है तो हमेशा ध्यान रखिएगा a का मान माइनस एक होने पर ही ये चीज पॉसिबल होगी। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। क्यों? क्यों तो एक बराबर एक के अलावा और कोई भी वैल्यू यहां पर रख लीजिए जो कि इक्वल्स टू में टू को सेटिस्फाई करती हो, संतुष्ट करती हो इस समीकरण को। ए का मान एक रखूंगा तो एक प्लस एक बटा एक, एक बटा एक, एक, एक और एक कितना दो। यहां पर इस कंडीशन में ए का मान माइनस एक रखूंगा तो माइनस एक, वन अपॉन माइनस एक, तो ये माइनस एक, माइनस एक, माइनस एक कितना माइनस दो। तो इसका मतलब केवल और केवल इस कंडीशन के लिए a बराबर एक होने पर ही इक्वल्स टू में टू आएगा और इस कंडीशन के लिए a बराबर माइनस एक होने पर ही इक्वल्स टू में कितना आएगा, माइनस टू आएगा। और कोई वैल्यू ही नहीं है a की जो कि यहां पर और यहां पर रखने पर इक्वल्स टू में जो वैल्यू है उसको संतुष्ट करवा दे, सेटिस्फाई करवा दे। A की जगह x हो सकता x हो सकता है, x plus one upon x, y plus one upon y, z plus one upon z, वो कुछ भी वेरिएबल हो सकता है, a b c d e f कुछ भी। तो कुल मिलाकर आप फॉर्मेट समझ चुके होंगे। तो इस तरह से जब भी हो a plus one by a equals to two, तो a की वैल्यू वन ही होगी और माइनस टू होगा तो a की वैल्यू माइनस वन ही होगी। A B C D E F G H I J K L कुछ भी हो सकता है, z plus one upon z, x plus one upon x, y plus one upon y कुछ भी हो सकता है। अगर फॉर्मेट ये है तो आपको वैल्यू पता रहेगी कि उसकी क्या है। क्यों? क्योंकि इन वैल्यूज के अलावा और कोई वैल्यू नहीं है जो कि इक्वल्स टू में यहां पर टू दे दे और यहां पर माइनस टू दे दे। ठीक है, चलिए तो अब इसको ध्यान में रखते हुए हमारा जो क्वेश्चन है उसके बारे में बात करते हैं। तो हमें a plus one by a is equals to जो गिवन था यहां पर, यहां से पता चल गया कि a plus one by a is equals to कितना है, माइनस टू। तो जैसे इक्वल्स टू में माइनस टू पता चला तो एक बात हमें पता चल गई कि a का मान माइनस एक है, इसके अलावा और कोई मान हो ही नहीं सकता इसका। तो जब a का मान पता चल गया तो जो आपको पूछा है उसका आंसर भी आ गया। फिर तो अब तो आंसर भी निकाल सकते हैं आराम से। कैसे? A की वैल्यू पता है तो माइनस वन रख लो, a की वैल्यू पता है तो a की वैल्यू पता है, माइनस वन रख लो पता है तो। चलिए अब सॉल्व करना है इसको कर लेते हैं। तो देखिएगा वन की पावर कितनी भी करोगे आप आएगा तो वन ही, लेकिन प्लस और माइनस का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर वन की पावर थर्टी सेवन करोगे वैल्यू तो वन ही आएगी, लेकिन माइनस है और माइनस की पावर कितनी है यहाँ पर थर्टी सेवन। थर्टी सेवन क्या होता है, ऑड नंबर, विषम संख्या। तो माइनस की घात जब भी विषम होती है, ऑड होती है, तो वापस माइनस ही आता है। तो ये आएगा माइनस का वन।
ये माइनस का माइनस लिख लूं यहाँ पर, ये क्या है वन, वन की पावर हंड्रेड करोगे तो आएगा तो वन ही, क्योंकि वन की पावर कितनी भी कर लो वैल्यू वन ही आएगी। लेकिन ये माइनस है और माइनस की पावर आप देख रहे हो कितना हंड्रेड है, तो माइनस की पावर क्या हो रहा है, सम हो रहा है, इवन हो रहा है, तो इसका मतलब आएगा किसमें, ये प्लस में, तो ये वन अपॉन वन आया किसमें, प्लस में। ठीक है, तो हमें एक बात ये और पता चली यहाँ पर जो कि हम याद रख सकते हैं, ध्यान रख सकते हैं, और वो बात ये है कि माइनस की पावर अगर आपके सम संख्या हो, इवन नंबर हो, तो हमेशा वो क्या बन जाता है, प्लस। और यही माइनस की पावर अगर विषम संख्या हो, ऑड नंबर हो, तो वो क्या बन जाता है आपके माइनस। ठीक है, जैसा कि यहाँ माइनस की पावर थर्टी सेवन मतलब ऑड था तो माइनस आ गया, यहाँ माइनस की पावर हंड्रेड मतलब इवन था तो ये वन किसमें आ गया, प्लस में आ गया। ये माइनस कौन सा जो यहां पर लिखा हुआ है उसी को यहां पर रिपीट किया है। चलिए माइनस वन माइनस वन तो कितना आ गया आंसर, माइनस का टू। माइनस टू मैं देख सकता हूं ऑप्शन है हमारे पास, कौन सा ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह नंबर देखिएगा। वन पॉइंट नहीं है ये, one multiply two, two multiply three, three multiply four, इस तरीके से ये चल रहा है। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं one upon one multiply two plus two multiply three plus three multiply four, ऐसे आप चलते जाइए तो एट लास्ट मैं कह रहा हूं इलेवन मल्टीप्लाई कितना, ट्वेल्व। ठीक है, चलिए तो इसका सीधा सीधा आंसर हम ये बता सकते हैं, वो आया कैसे वो अभी मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको। इसका सीधा सीधा आंसर हम बता सकते हैं, फर्स्ट वाले को एज इट इज लिख लीजिए, ये रहा फर्स्ट वाला वन अपॉन वन माइनस लास्ट वाले को एज इट इज लिख लीजिए, ये रहा लास्ट वाला वन अपॉन ट्वेल्व। ठीक है, अब ऐसा क्यों वो जरा हम समझ लेते हैं। चलिए पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व करूं तो एलसीएम कितना आया बारह, फिर एक से बारह, बारह बार बारह का एक से गुणा बारह माइनस ये एक, तो बारह माइनस एक आंसर आ गया ग्यारह बटा बारह। तो ये हमारा ऑप्शन होगा ग्यारह बटा बारह, कौन सा, सेकंड ऑप्शन। अब ऐसा हुआ क्यों उसके बारे में बात करते हैं, और ऐसा कब होगा वो भी बात करते हैं। होगा कब वो ध्यान रखिएगा। होने के लिए कंडीशन ये जरूरी है आपके पास कि आप देख सकते हैं दो पर खत्म हुआ, दो पर स्टार्ट हुआ।
तीन पर खत्म हुआ, तीन पर स्टार्ट हुआ, चार पर खत्म हुआ, चार पर स्टार्ट हुआ, ऐसे ही यहाँ ग्यारह पर खत्म होगा और स्टार्ट कहां से हो रहा है, ग्यारह से। एक तो कंडीशन ये होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन ये कि ये जो दो और एक लिखा हुआ है इनका अंतर कितना, एक, जो कि ऊपर है। दो और तीन लिखा हुआ है इनका अंतर कितना है, एक, वो ऊपर है। तीन और चार लिखा हुआ है इनका अंतर कितना, एक, वो ऊपर है। वैसे ही ग्यारह और बारह लिखा हुआ है इनका अंतर डिफरेंस कितना है, वन, वो भी हमारे ऊपर यहाँ पर अवेलेबल है। तो ये ऐसी स्थिति हो तो उस समय हमारा आंसर हम सीधा सीधा ये बताते हैं कि जो फर्स्ट वाला फ्रैक्शन है, जैसे कि यहाँ पर आप फर्स्ट वाला फ्रैक्शन देख सकते हो कौन सा है, फर्स्ट वाला फ्रैक्शन ये रहा वन अपॉन वन, और माइनस कर लेते हैं जो लास्ट वाला फ्रैक्शन है, और लास्ट वाला फ्रैक्शन कौन सा है, वो ये रहा आपके पास वन अपॉन ट्वेल्व। अब ऐसा क्यों कर सकते हैं वो भी जरा हम लॉजिक समझ लेते हैं। देखिएगा, इसको अगर मैं लिखूं तो क्या लिखूंगा, one upon one minus one upon two लिख सकते हैं। फिर क्या है प्लस, फिर अगला वाला जो ये है इसे मैं क्या लिख सकता हूं, इसे लिख सकता हूं मैं one by two minus one by three, ठीक है। फिर जो आगे आ रहा है इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ये प्लस तो जो बीच में प्लस है वो लगा दिया, इसे मैं लिख सकता हूं one by three minus one by four, ऐसे आगे चलता रहेगा। तो ऐसा क्यों लिख सकते हैं, देख लीजिए सॉल्व करके क्या वही वैल्यू आ रही है क्या फिर से। तो आपने एलसीएम लिया वन और टू का, तो वन इंटू टू ही हुआ एक तरह से, वन से वन गया टू बचा, टू का वन से टू माइनस टू से टू गया वन बचा, तो वन का वन से वन। फिर इसका एलसीएम कितना आया, टू मल्टीप्लाई थ्री, टू से टू गया थ्री, थ्री का वन से थ्री माइनस थ्री से थ्री गया बचा टू, टू का वन से टू। यहां पर अगर हम बात करें तो थ्री मल्टीप्लाई फोर हुआ, थ्री से थ्री गया फोर बचा, फोर का वन से, और फोर से फोर गया थ्री, थ्री का वन से कितना थ्री, इस तरीके से ये चलेगा। तो यहां पर अगर मैं देखूं दो में से एक गया तो ये आया आपके पास, तीन में से दो गया तो ये आया आपके पास, वैसे ही चार में से तीन गया तो ये आया आपके पास। तो आप देख सकते हैं वही चीज वापस आ रही है जो क्वेश्चन में दे रखी है। तो इसीलिए हम इस प्रश्न को इस तरीके से लिख सकते हैं। तो जब इस प्रश्न को इस तरीके से हम लिखेंगे तो यहाँ पर जरा हम देखेंगे कि तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कुछ वैल्यूज कैंसिल हो रही है। वन बाई टू से वन बाई टू गया माइनस और प्लस, वन बाई थ्री से वन बाई थ्री गया माइनस और प्लस, कैंसिल हो रही है, मतलब ये जुड़कर जीरो हो गया, ये जुड़कर जीरो हो गया, वैसे ही ये जुड़कर जीरो हो गया। तो सारे ऐसे जीरो होते रहेंगे, बचेगा केवल क्या, जो सबसे पहले है वो हमने लिखा है और जो सबसे लास्ट में होगा वो भी हमने यहाँ पर लिखा है। तो इस तरीके से इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं बाकी सब आपस में जुड़कर जीरो होते रहेंगे, केवल ये लास्ट वाला माइनस में बचेगा और फर्स्ट वाला प्लस में बचेगा, ठीक है। तो इस तरीके के लिए जो क्वेश्चंस होते हैं तो उनको पूरा डिटेल में भी मैंने आपको बता दिया और शॉर्ट तरीका क्या है वो भी बता दिया और कंडीशन क्या होनी चाहिए वो भी ये है, जहां से खत्म वहां से शुरू, और जो डिफरेंस है वो डिफरेंस ऊपर अवेलेबल होना चाहिए।
चलिए, तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हम सीधा सीधा कर सकते थे, ये पूरा डिटेल में मैंने आपको समझाया है कि कैसे आया है। चलिए, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। बात करते हैं next question, question number fourteen के बारे में। उसी तरह का कुछ क्वेश्चन है जो अभी हमने देखा है, बस वहां पर आपको मल्टीप्लीकेशन दे रखा था और यहाँ मल्टीप्लीकेशन हमें देखना पड़ेगा क्या आ रहा है। चलिए देखिएगा, one upon twenty plus one upon thirty plus one upon forty two, ऐसे आपको वहां तक लिखा हुआ है वन अपॉन वन थर्टी टू तक, ठीक है। तो मैं ट्वेंटी को क्या लिख सकता हूं, फोर इंटू फाइव। फिर मैं थर्टी को क्या लिख सकता हूं, फाइव इंटू सिक्स। फिर आप देख सकते हैं फोर्टी टू को सिक्स इंटू सेवन। फिर आप देख सकते हैं सेवन इंटू एट फिफ्टी सिक्स लिख सकता हूं। फिर आप देख सकते हैं एट इंटू नाइन सेवेंटी टू लिख सकता हूं। फिर आप देख सकते हैं नाइन इंटू टेन नाइनटी लिख सकता हूं। फिर आप देख सकते हैं ten into eleven one hundred ten लिख सकता हूं। फिर आप देख सकते हैं eleven into twelve one thirty two में लिख सकता हूं। तो आप देख सकते हैं जहां पर खत्म हुआ वहां से शुरू हो रहा है, और जो डिफरेंस है इनका, इनका डिफरेंस कितना, एक है ऊपर, इनका डिफरेंस एक है ऊपर, इनका डिफरेंस एक है ऊपर, इनका डिफरेंस अंतर एक ऊपर है, ये भी है। सारी कंडीशन जो हमारी थी वो फुलफिल हो रही है। तो इसका मतलब इसका आंसर हम सीधा सीधा बता सकते हैं, जो कि क्या होगा, वो होगा सबसे पहला वाला और सबसे लास्ट वाला। तो सबसे पहला वाला कौन सा है, ये रहा, और सबसे लास्ट में क्या है, ये रहा, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट क्या है आपका वन बाई फोर माइनस सबसे लास्ट क्या है वन अपॉन ट्वेल्व। माइनस करना है, क्यों करना है वो मैं बता चुका हूं। तो इसका मतलब ये क्या हो गया हमारे पास, one by four first minus one upon twelve last वाला। अब, अब इसको सॉल्व करना है, सिंपल सा कर लेते हैं। तो चार और बारह का एलसीएम कितना आएगा आपके, बारह ही आएगा। चार से बारह तीन बार, बारह से बारह एक बार, दो बटा बारह, जिसको मैं लिख सकता हूं एक बटा कितना छह। तो वन बाई सिक्स है क्या हमारे पास, बिल्कुल हमारा तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के बारे में। चलिए क्या कह रहा है क्वेश्चन देखिए, आपको स्क्वायर रूट ऑफ 4096 की वैल्यू गिवन है कितनी, 64। तो आपको इसकी वैल्यू पूछ रहा है क्या होगी, चलिए देख लेते हैं। देखिएगा स्क्वायर रूट ऑफ 4096 जो है वो आपको 64 गिवन है, तो आपको इसके बारे में पूछा है कि इसका मान क्या होगा। निकाल सकते हैं आराम से, देखिएगा कैसे। जब कभी भी स्क्वायर रूट में डेसिमल के बाद में दो डिजिट हो तो वो डेसिमल हटेगा तो नीचे 100 लगेगा डेफिनेटली, तो ऊपर वाले का स्क्वायर रूट होगा तो नीचे वाले का भी स्क्वायर रूट होगा, तो नीचे वाले का स्क्वायर रूट होगा तो हम देख सकते हैं 100 का स्क्वायर रूट कितना होगा 10। तो इसका मतलब पॉइंट के बाद दो है तो हम जब इसका रिजल्ट लिखेंगे तो पॉइंट के बाद एक में ही रहेगा। कैसे देखिएगा, जैसे कि मैं इसको पूरा सॉल्व करके बताऊं आपको, 40.96 है, पॉइंट हटाया तो नीचे कितना बना 100, तो स्क्वायर रूट ऑफ 4096 तो आपको गिवन है कितना 64, और स्क्वायर रूट ऑफ 100 कितना होता है 10, तो कितना आया 6.4। तो हर एक को ऐसे सॉल्व करना है क्या? चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं क्या होगा। स्क्वायर रूट ऑफ 0.494096, ठीक है, तो अगर ये स्क्वायर, ये आपका डेसिमल हटेगा तो नीचे कितने जीरो लगेंगे, चार जीरो। तो 4096 तो दे रखा है कितना 64, और ये आपके चार जीरो स्क्वायर रूट में है तो स्क्वायर रूट हट जाएगा, या यूं कह दूं मैं 10,000 का अगर स्क्वायर रूट करूं तो कितना बनेगा 100, तो ये नीचे 100, तो ये आ जाएगा 0.64। तो इसका मतलब हम ये देख पा रहे हैं क्या हमको इस तरीके से इस क्वेश्चन को बार बार लिखकर और ऐसे चेक करके करना पड़ेगा? नहीं, आपको ध्यान सिर्फ इतना सा रखना है सीधा सीधा काम करने के लिए कि पॉइंट के बाद में यहाँ पर कितनी डिजिट है, दो, तो जब इसका रिजल्ट लिखेंगे तो पॉइंट के बाद में केवल एक डिजिट होनी चाहिए। यहाँ पर पॉइंट के बाद में कितनी डिजिट है, चार, तो जब इसका रिजल्ट लिखेंगे तो पॉइंट के बाद में केवल दो डिजिट होनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पर पॉइंट के बाद में कितनी डिजिट देख पा रहे हैं आप, यहाँ पर देख पा रहे हैं सिक्स, तो जब आप इसका पूरे का रिजल्ट लिखेंगे तो पॉइंट के बाद में केवल तीन डिजिट होनी चाहिए, क्योंकि वहां पर छह है तो स्क्वायर रूट हटेगा तो केवल तीन डिजिट रहेगी। तो आंसर तो 64 है, तो तीन डिजिट कैसे होगी, 064 कर देंगे। ठीक है, फिर इसकी बात करें तो पॉइंट के बाद में कितनी डिजिट है, चार और चार कितनी, आठ, तो जब इसका रिजल्ट लिखोगे तो डेसिमल के बाद में चार डिजिट होनी चाहिए, 64 तो दो ही डिजिट है, तो चार डिजिट हम उसको इस तरीके से बना लें। ठीक है, तो कुल मिलाकर ये हुआ क्यों, उसका रीजन एक और एक आपको यहाँ पर समझा दिया गया है। तो इसका मतलब इसका सीधा सीधा आंसर अगर देखना चाहें तो कैसे देखेंगे, ये तो पूरा डिटेल में बताया, अब सीधा इसका आंसर कैसे हिट करना है वो देखते चलिए देखिएगा, वैल्यू पता है आपको, इसको ध्यान में रखना है, ये तो दे ही रखा है। तो सबसे पहले इसका रिजल्ट लिखते हैं, क्या होगा, 40.96 है, पॉइंट के बाद दो है, तो जब इसको स्क्वायर रूट कर लेंगे तो पॉइंट के बाद केवल एक अंक बचेगा, तो ये हो गया 6.4। बात करते हैं इसकी, इसका रिजल्ट क्या होगा, पॉइंट के बाद चार अंक है, फोर डिजिट्स है, तो जब स्क्वायर रूट कर लेंगे तो पॉइंट के बाद केवल दो ही डिजिट बचेगी, तो आंसर तो 64 है, तो इसको लिख लेंगे 0.64। ठीक है, फिर बात करते हैं आगे इसकी, पॉइंट के बाद कितनी डिजिट दिख रही है आपको, छह, तो जब स्क्वायर रूट हटेगा तो पॉइंट के बाद केवल तीन डिजिट रहेगी, तो इसको हम लिखेंगे जीरो सिक्स फोर। तो ये फोर जीरो नाइन सिक्स का स्क्वायर रूट तो सिक्सटी फोर ही है, कभी उसको दो डिजिट, कभी एक डिजिट, कभी पॉइंट के बाद तीन डिजिट, इस तरह से लिख रहे हैं। और ये कैसे हो रहा है, जब छह हो रही है तो तीन, चार है तो दो, और पॉइंट के बाद दो डिजिट है तो पॉइंट के बाद यहां पर एक। अगले वाले में बात करें तो अगले वाले में हम देख सकते हैं कि पॉइंट के बाद में कितने डिजिट दिख रही है आपको, आठ, तो पॉइंट के बाद में कितनी आएगी, चार, तो सिक्सटी फोर ही है, तो चार कैसे बनेगी वो, जीरो जीरो सिक्स फोर करने से, ठीक है। अब आपको सिर्फ और सिर्फ इनको ऐड करना है जैसा कि क्वेश्चन ने कहा है, तो इनको जोड़ने को कह रहा है तो इनको जोड़ लेते हैं, ये लीजिए। अब इनको ऐड कैसे किया जाएगा, जोड़ा कैसे जाएगा, तो जोड़ने के लिए एक बात ध्यान रखिएगा, डेसिमल में हमेशा डेसिमल के नीचे डेसिमल, दशमलव के नीचे दशमलव लिखकर जोड़ा जाता है। तो ये कितना है, छह पॉइंट चार, तो ये पॉइंट छह चार, वो कितना होगा पॉइंट जीरो छह चार, और वो कितना होगा पॉइंट जीरो जीरो छह चार। अब सिर्फ और सिर्फ इसको ऐड करना है, कर लेते हैं कितना आएगा, तो देखिएगा, तो ऐड किया इसको कितना हो गया ये चार, छह और चार दस, छह चार दस और एक ग्यारह, छह चार दस और एक कितना ग्यारह, ये पॉइंट और ये कितना सेवन, तो seven point one one zero four, तो सेवन पॉइंट वन वन तक आ रहा है, इसका मतलब तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही। चलिए ये था आपका क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन के बारे में। इसको सॉल्व करना है, कर लेते हैं। टू की पावर एन प्लस टू की power n minus one upon two की power n plus one minus two की पावर एन। कैसे होगा देखिएगा, टू की पावर एन प्लस टू की पावर एन और इसको टू की पावर माइनस वन लिख सकता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्यों? क्योंकि घातांक के नियम, लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स आपको क्या कहते हैं, अगर आधार समान हो तो घातें जुड़ जाती है। तो इसका आधार दो है, इसका भी आधार दो है, बेस वैल्यू यहाँ पर टू है, यहाँ पर भी बेस वैल्यू कितनी है टू, तो उसकी पावर है एन और उसकी पावर है माइनस वन, तो एन और माइनस वन को ऐड करना है, जोड़ना है, तो ये लीजिए इनको जोड़ लिया, तो देख लीजिए टू की पावर एन माइनस वन ही लगा हुआ है, ठीक है। चलिए इसको मैं क्या लिख सकता हूं, टू की पावर एन मल्टीप्लाई टू की पावर वन और ये माइनस है टू की पावर एन। कैसे? अगेन वही बात, आधार समान है तो घातें जुड़ेगी, तो इसका आधार दो, इसका आधार भी दो, तो घातें जोड़ लो, तो एन और एक को जोड़ो तो एन प्लस एक हुआ, तो ये टू की पावर एन प्लस एक ही है। चलिए ऊपर से मैं कुछ कॉमन लेना चाहूं तो ऊपर से कॉमन आ रहा है टू की पावर एन, तो अंदर क्या रह गया वन प्लस टू की पावर माइनस वन।
नीचे से कुछ कॉमन लेना चाहूं तो नीचे से कॉमन आ रहा है टू की पावर एन ही, तो अंदर क्या रह गया टू की पावर वन, जो कि केवल टू चल जाएगा, और ये कुछ भी नहीं रहा तो कितना रह गया वन, क्योंकि टू की पावर एन पूरा बाहर आ गया तो टू की पावर वन मतलब टू ही हुआ, माइनस टू की पावर एन पूरा बाहर आ गया तो कितना बचा सिर्फ एक। तो कुछ कैंसिल हो रहा है बिल्कुल, तो जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल करते हैं, तो ये टू की पावर एन से टू की पावर एन कैंसिल हो गया। ऊपर क्या बचा, ऊपर बचा आपके पास वन प्लस टू की पावर माइनस वन और नीचे टू माइनस वन मतलब वन, तो नीचे वन लिखे ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब हम यहाँ पर ये देख सकते हैं कि फिर से घातांक के नियम जो है लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स आपको क्या कहते हैं, अगर x की पावर माइनस एम है तो अगर मैं इसको ऊपर से नीचे लिख लूं तो इसका चिन्ह बदल जाता है, मतलब प्लस हो जाता है। अगर y की पावर माइनस एन है तो अगर मैं इसको ऊपर से नीचे लिख लूंगा तो इसका माइनस का चिन्ह किसमें हो जाएगा, प्लस में। ठीक है, तो वैसे ही अगर ये टू की पावर माइनस वन है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, one plus one upon two की पावर वन, टू की पावर वन ना लिखे तो भी चलेगा क्योंकि वो टू ही रिजल्ट देगा। तो one plus one by two करना है जो कि थ्री बाई टू होता है, और ये हम देख सकते हैं ऑप्शन हमारे पास है कौन सा, तीसरा ऑप्शन। तो तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। ये था क्वेश्चन नंबर सोलह। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.